हेलो CLASS-II, तो आज हम लोग COMPUTER का पहला चैप्टर A SMART MACHINE इसका रिवीजन करेंगे। तो आज हम लोग इस चैप्टर में क्या-क्या टॉपिक पढ़ेंगे? सबसे पहले what is computer, why computer is a machine, what computer can do, computer versus human being, types of computer और in the end starting and switching off the computer. तो पहले चैप्टर में तुम्हें इन सब टॉपिक को कवर करना है। चलो फिर क्लास स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हमें जानना है कि COMPUTER क्या है। तो COMPUTER इलेक्ट्रॉनिक मशीन है जिसको तुमने यूज किया होगा। वो हमसे इनपुट लेता है, उसे प्रोसेस करता है और फाइनली आउटपुट में बदलने में मदद करता है। जैसे कि जब तुम COMPUTER में बैठते हो और तुम अपना नाम टाइप करते हो, तो नाम कैसे टाइप करते हो? With the help of keyboard. तो कीबोर्ड क्या कहलाता है? एक इनपुट डिवाइस जो कि इनपुट COMPUTER तक पहुंचने में हेल्प कराता है। दूसरा, उसे प्रोसेस कौन करता है इनपुट को? CPU, that is system unit. और फाइनली तुम्हें आउटपुट कहाँ पे देखने को मिल सकता है? In the monitor. Okay fine. तो COMPUTER क्या कर सकता है? COMPUTER हमसे इनपुट लेता है, उसे प्रोसेस करता है और फाइनली आउटपुट दिखाने में हमारी मदद करता है। अभी हम लोग ये जानेंगे कि COMPUTER मशीन क्यों है। Because COMPUTER को हमने बनाया है। दूसरा, COMPUTER हमारे इंस्ट्रक्शन पे काम करता है। तीसरा, COMPUTER खुद से कोई भी डिसीजन नहीं ले सकता, वो हमारे इंस्ट्रक्शन के बेसिस पर ही काम करेगा और जब हम उसे चलाएंगे तो वो चलेगा और जब स्विच ऑफ करेंगे तो बंद हो जाएगा। वो हमारे काम को आसान करने में हमारी मदद करता है, एज वेल एज हमारा टाइम भी बचाता है और काम भी फास्ट तरीके से करता है। सो COMPUTER हमारे लिए क्या-क्या कर सकता है? तो फर्स्ट ऑफ ऑल COMPUTER हमारे लिए अलग-अलग काम करेगा। जैसे जो तुम कॉपी में ड्राइंग बनाते हो वो तुम COMPUTER में बना सकते हो, मतलब हम COMPUTER में ड्राइंग या पेंटिंग कर सकते हैं। हम फ्री रहे तो म्यूजिक या मूवीज भी COMPUTER में देख सकते हैं। तुमने तो COMPUTER में गेम खेला ही होगा। इसके अलावा इंटरनेट एक इंपॉर्टेंट फैसिलिटी है जो हम लोग COMPUTER से ही निकाल सकते हैं। इसके अलावा COMPUTER बड़े-बड़े सम को हमारे लिए भी सॉल्व करके दे सकता है। So computer is a very useful machine. तो बच्चों, अभी हम लोगों को जानना है कि COMPUTER और ह्यूमन बीइंग के बीच में डिफरेंस क्या है, दोनों के बीच में क्या अंतर है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल COMPUTER तुम्हारे लिए बहुत फटाफट काम कर देगा। यस, ह्यूमन बीइंग भी काम कर सकता है, बट वो थोड़े समय बाद थक जाता है। COMPUTER कभी नहीं थकता, बट हम थक जाते हैं, हमें प्यास लगती है, भूख लगती है, तो हम थक सकते हैं। इसके अलावा COMPUTER कोई भी चीज सोच नहीं सकता, हम सोच सकते हैं और इसके हिसाब से काम कर सकते हैं। COMPUTER अपना डिसीजन कभी भी नहीं ले सकता। COMPUTER को डिसीजन लेने के लिए हम ह्यूमन बीइंग का होना जरूरी है। इसके अलावा COMPUTER कभी मिस्टेक कमिट नहीं करता, बट अगर हम गलत डेटा देंगे तो COMPUTER पक्का मिस्टेक कमिट करेगा। इसके अलावा COMPUTER को कुछ भी फीलिंग्स नहीं होता, तुम उसे सारा दिन भर चला के रख दो, वो तुम्हें कभी भी नहीं बोलेगा कि मुझे स्विच ऑफ करो। तो that is why computer human being में बहुत अंतर है। अभी बच्चे, मैं अगर तुमसे क्वेश्चन पूछूं कि कौन ज़्यादा इंटेलिजेंट है, हम या COMPUTER? तो दोनों का, दोनों में से इंटेलिजेंट कौन हुआ? हम हुए। क्यों हम हुए? Because computer को हमने बनाया है। बट COMPUTER कुछ स्पेशल कैरेक्टरिस्टिक के कारण COMPUTER फेमस है, because वो मिस्टेक नहीं करता, वो टायर्ड नहीं होता, वो फटाफट काम करने में हमारी मदद करता है, इसीलिए COMPUTER बहुत ज़्यादा पॉपुलर है। अभी हम लोग जानेंगे कि COMPUTER के डिफरेंट टाइप्स क्या-क्या हो सकते हैं जो हम लोग डेली लाइफ में यूज करते हैं। तो डिफरेंट टाइप्स ऑफ COMPUTER में पहला COMPUTER डेस्कटॉप COMPUTER होता है, जो तुम्हारे घर में मौजूद होगा, जो एक डेस्क में या टेबल में रखा होगा, जिसके साथ सीपीयू, कीबोर्ड, माउस जुड़ा हुआ हो सकता है। उसे डेस्कटॉप COMPUTER भी कहा जा सकता है। लैपटॉप, लैपटॉप तो तुमने देखा ही होगा, तुम्हारे पास होगा। लैपटॉप बहुत ही छोटा होता है, उसे बैग में कैरी कर सकते हैं, उसे एक जगह से दूसरी जगह ले जाना बहुत आसान होता है और वो बैटरी से काम करता है। पामटॉप, पामटॉप छोटा COMPUTER हो सकता है। आजकल ये इतना पॉपुलर नहीं है because आजकल लैपटॉप आ चुके हैं, बट ये COMPUTER के मैक्सिमम फंक्शनलिटीज कर सकता है, एज वेल एज बहुत छोटा होता है और ये बैटरी से काम करता है। Tablet computer, tablet computer laptop से छोटे होते हैं और उसमें टच स्क्रीन हो सकता है। लैपटॉप COMPUTER को चलाने के लिए हमारे पास स्टाइलस या फिंगर अवेलेबल होते हैं और इसे कैरी करना भी बहुत आसान होता है। पर्सनल COMPUTER, ऐसा COMPUTER जो हम लोग अपने घर में या स्कूल में या ऑफिसेस में यूज करते हैं उसे पर्सनल COMPUTER कहा जाता है। पर्सनल COMPUTER में एक ही समय में एक ही इंसान बैठ सकता है और अपना काम कर सकता है। तो तुम्हारे घर में जो COMPUTER है उसे हम लोग क्या बोल सकते हैं? Personal computer. Understood? In the similar way अभी हम लोग लास्ट टू टॉपिक्स पढ़ेंगे जिसमें हमें यह जानना है कि COMPUTER को किस तरह से स्विच ऑन किया जाता है और स्विच ऑफ किया जाता है। तो COMPUTER को स्विच ऑन करने के लिए सबसे पहले तुम्हें अपने यूपीएस के प्लग को मेन स्विच बोर्ड में लगाना पड़ेगा और उसे ऑन करना पड़ेगा। एज सुन एज तुम ऑन करोगे तुम्हें यूपीएस के बटन को प्रेस करना पड़ेगा, तो एक बीप जैसा साउंड तुम्हें सुनाई दे सकता है। As soon as beep sound के अलावा एक ग्रीन कलर या रेड कलर का लाइट भी तुम्हें जलता हुआ दिखाई दे सकता है। उसके बाद तुम्हें सीपीयू का बटन प्रेस करना पड़ेगा, that is power button. As soon as तुम सीपीयू का पावर बटन प्रेस करते हो तुम देख पाओगे कि मॉनिटर में कुछ डिस्प्ले आ रहा है। It means that कि तुम्हारा COMPUTER ऑन हो चुका है। अगर तुम्हारा मॉनिटर स्विच ऑफ है तो उसे ऑन कर सकते हो उसका ऑन बटन प्रेस करके। अंडरस्टूड? तो ये तुम लोग अपने घर में करके देखोगे कि COMPUTER स्विच ऑन हो रहा है कि नहीं हो रहा। पर सभी बच्चों ने COMPUTER लैब में तो ट्राई किया था जो मुझे याद है।
अभी हम लोग जानेंगे कि COMPUTER को किस तरीके से शट डाउन किया जाता है। तो COMPUTER को शट डाउन करने के लिए हमें स्टार्ट बटन में क्लिक करना है। स्टार्ट बटन में क्लिक करने के बाद तुमने देखा होगा कि वहां पे एक पावर बटन होता है। तो पावर बटन में क्लिक करने के बाद वहां पे शट डाउन, रीस्टार्ट बोल का ऑप्शन होता है, पर हमें कौन सा ऑप्शन चूज करना है? Shut down option. तो शट डाउन ऑप्शन में क्लिक करने के बाद तुम्हारा COMPUTER बंद हो सकता है और उसके बाद तब COMPUTER का स्क्रीन टोटली ब्लैक हो जाएगा। तुम्हें क्या करना है, यूपीएस के बटन को फिर से प्रेस करना है और यूपीएस के बटन को बंद करना है। बंद करने के बाद तुम्हें बीप करके एक आवाज सुनाई देगा, मतलब तुम्हारा यूपीएस बंद हो चुका है। फाइनली हमें जितने भी सारे हमने प्लग लगाए थे उसे निकाल लेना पड़ेगा और मेन पावर सप्लाई को ऑफ कर देना पड़ेगा। तो बेटा इस तरीके से हम लोग COMPUTER को शट डाउन कर सकते हैं। तो होपफुली बेटा तुम्हें यह क्लास का रिवीजन क्लास समझ में आया होगा। अभी हम लोग क्वेश्चन आंसर्स अपने नेक्स्ट वीक में करेंगे। Thank you very much for the class today.